Hello, good morning all of you. आज हम बात करेंगे कंप्यूटर के जो कुछ महत्वपूर्ण शॉर्टकट हैं उनके बारे में। तो ये सारे शॉर्टकट मैंने लिख दिए हैं और एक एक करके मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक बार ये आप देख लें कि क्या क्या इसमें लिखे हैं, इसमें से आप क्या जानते हैं क्या नहीं जानते, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी मैं इन सब के बारे में एक बार आपको बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले जो है हमारा है कंट्रोल ए, कंट्रोल ए ये रहा आपका C T R L plus A यानी कि सिलेक्ट ऑल, यानी कि आपने अपने डॉक्यूमेंट में जितना कुछ भी लिखा होगा कंट्रोल ए करने से पूरा का पूरा आपका एक साथ ही सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आपको मिलता है कंट्रोल बी यानी कि बोल्ड। बोल्ड में क्या होता है कि आप अपने सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हो। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार के फॉर्मेटिंग करने के लिए पहले आपको उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना अनिवार्य है, ठीक। तो बोल्ड का यानी कि गाढ़ा करने का शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल बी है। फिर उसके बाद है कंट्रोल सी यानी कि कॉपी। कॉपी का मतलब क्या होता है कि जैसे सब कुछ लिखा है आपको ये पुनः लिखना है यानी कि दोबारा लिखना है, यानी कि कॉपी में क्या है कि आपको दोबारा लिखना है, तो दोबारा आपको एक एक करके लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप क्या करें, अपने सिलेक्टेड सेल यानी कि सबको सेलेक्ट कर लें और कंट्रोल सी कर दें, जिससे आपका कॉपी हो जाएगा। और उसके बाद जहां आप उसे पुनः लिखना चाहते हैं वहां कंट्रोल we कर दें, C T R L plus V यानी कि पेस्ट। पेस्ट करते ही वो ऑटोमेटिक वहाँ पे लिख उठेगा। उसके बाद में कंट्रोल डी है, कंट्रोल डी यानी कि डिलीट, यानी कि जो आपका सिलेक्टेड आइटम है उसे डिलीट करने का जो shortcut key है वो है कंट्रोल डी। नेक्स्ट आपको मिलता है कंट्रोल एफ। कंट्रोल एफ मतलब फाइंड। फाइंड का मतलब क्या होता है, सर्च करना। जैसे आपने मान लेते हैं अपने सौ मित्रों का नाम लिखा, या मान लेते हैं शादी का कार्ड आपको बांटना है, आपने एक अपने पूरे रिश्तेदारों की लिस्ट बनाई, अब आपको संदेह है कि किसी का नाम छूट गया है तो उसे ढूंढना है, तो एक एक करके आप पढ़ेंगे कि कहाँ है भाई, कहाँ है, कहाँ है, वो नहीं मिला तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल एफ करेंगे, जिससे फाइंड हो जाएगा, और जिसे ढूंढना है उसका नाम हम सर्च कर लेंगे। जैसे हमें के I am T जो है ढूंढना है तो हम के I am T को लिख लेंगे और सर्च कर लेंगे, तो हमारा के I am T नाम से जितने भी नाम होंगे वो आ जाएंगे। नेक्स्ट आपको मिलता है कंट्रोल जी यानी कि गो टू। गो टू में क्या होता है कि आपकी पचास लाइनें हैं, डायरेक्टली किसी लाइन में जाना है तो गो टू आप प्रेस करेंगे, कंट्रोल जी प्रेस करेंगे, कंट्रोल जी प्रेस करते ही एक आपका जो है बॉक्स ओपन हो जाएगा। उस बॉक्स में आप अपने लाइन का रेफरेंस देंगे, यानी कि किस लाइन में आपको जाना है, यानी अठारहवीं लाइन में जाना है, अट्ठारह लिख के आप एंटर कर दीजिए, आप अट्ठारहवीं लाइन में पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट आपको मिलता है कंट्रोल एच यानी कि रिप्लेस। रिप्लेस में क्या होता है कि कोई सेंटेंस है, कोई नाम है, एक नाम को दूसरे नाम के साथ बदलना। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे राम लिखा है या दस जगह राम लिखा है, दस जगह राम को श्याम करना है, तो आप कंट्रोल एच करेंगे जिससे रिप्लेस होगा। इसमें आपकी दो डायलॉग बॉक्स ओपन होंगी, ऊपर जो दिया रहेगा वो ऊपर दिया रहेगा फाइंड वर्ड और नीचे दिया रहेगा विथ रिप्लेस, यानी कि जिसको बदलना है, राम को बदलना है तो राम को ऊपर लिखेंगे और नीचे श्याम लिख देंगे और रिप्लेस ऑल कर देंगे। रिप्लेस ऑल करते ही जितनी जगह आपका राम था वो सबके सब क्या हो जाएंगे, श्याम हो जाएंगे। इटैलिक क्या होता है, अपने टेक्स्ट को हल्का सा टेढ़ा करने के लिए इटैलिक करते हैं, जिसका शॉर्टकट कंट्रोल आई होता है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं दोबारा बता रहा हूँ कि किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग करने के लिए आपको टेक्स्ट को पहले सिलेक्ट करना अनिवार्य है। उसके बाद आपको मिलता है कंट्रोल एन न्यू, यानी कि नई फाइल लेने के लिए कंट्रोल एन शॉर्टकट है। कंट्रोल ओ ओपन, पहले से बनी फाइल को देखने के लिए कंट्रोल ओ जिसका शॉर्टकट है वो होता है ओपन। प्रिंट, प्रिंट आप जानते हैं, प्रिंट का शॉर्टकट कंट्रोल पी होता है। नेक्स्ट आपको मिलता है सेव, यानी कि जो आपने डाटा बनाई है उसे सेव करने के लिए जो शॉर्टकट किया हुआ है कंट्रोल एस। नेक्स्ट मिलता है कट। कट क्या होता है, कट में कई बच्चे कहते हैं कि सर किसी टेक्स्ट को कट का मतलब मिटा देना होता है, ख़त्म कर देना होता है। नहीं, कट हम इसलिए करते हैं, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे आपका जो ये ओपन लिखा है, ओपन यहाँ ना चाहते हो हमें टॉप पे चाहिए था, यहाँ टॉप पे, तो क्या करेंगे यहाँ से हम सिलेक्ट करके कट को कट कर लेंगे और यहाँ पे ले जाके पेस्ट कर देंगे। ओपन को यहाँ से कट करेंगे कंट्रोल एक्स करके और यहाँ ले जाके पेस्ट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, ये ओपन यहाँ से मिट जाएगा और यहाँ पे ऑटोमेटिक लिख उठेगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं रीडो। रीडो में क्या है, जैसे आपने ये इसे उस रीडो से पहले एक बार अंडो हम समझेंगे। अंडो क्या है, जब आप अंडो करेंगे तो ये जो आपने कट किया था वो ऊपर चला गया था यहाँ से मिट के, अंडो करते ही यानी कि कंट्रोल जेड करते ही यहाँ वापस आ जाएगा और फिर जब आप रीडो कर देंगे यानी कंट्रोल वाई, तो जो है यहाँ से फिर वो ऑटोमेटिक वहाँ चला जाएगा। ठीक, उसके बाद हम बात करेंगे अंडरलाइन, जिसका shortcut key होता है कंट्रोल you. Underline में क्या होता है कि आपके सिलेक्टेड सेल के नीचे एक लाइन आ जाती है, ये होता है अंडरलाइन। ध्यान रखिएगा डबल अंडरलाइन करने का जो शॉर्टकट है control C T R L plus control plus shift plus D, control shift plus D जब आप करेंगे तो ये डबल अंडरलाइन यानी कि एक साथ दो लाइनें नीचे इसकी लग जाएंगी। हेल्प, किसी भी एप्लीकेशन में हेल्प की जो shortcut key है वो है आपका एफ वन। नेक्स्ट आपको मिलता है रीनेम, यानी कि नाम को बदलना। रीनेम का shortcut key होता है एफ टू, यानी कि कोई फोल्डर है, आपने किसी फोल्डर को राम के नाम से सेव किया है, उसे श्याम करना है तो एफ टू आप करेंगे, जिससे वो नाम एडिट हो जाएगा, उसे आप बदल सकते हैं। नेक्स्ट आपको रिफ्रेश मिलता है। रिफ्रेश आप जानते हैं विंडो are run. Run में क्या होता है, ये रन है आपका विंडो are, जिसका shortcut key होता है। रन में आप किसी भी एप्लीकेशन को, कुछ एप्लीकेशन के shortcut key दिए होते हैं जिसके माध्यम से आप उस एप्लीकेशन को शॉर्टकट के माध्यम से ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको दिया है विंडो ई, यानी कि फाइल एक्सप्लोर, जो आपका आपके मोबाइल से मैं समझा देता हूँ। आपके मोबाइल में जो फाइल मैनेजर है, फाइल मैनेजर पे क्लिक करते हैं तब आपको ऑप्शन देता है कि आप कौन से फोल्डर को खोलना चाहते हैं। तो जहाँ क्लिक करते हैं फाइल मैनेजर पे, वहाँ अगर आप क्लिक नहीं करना चाहते हो, उसी प्रकार से कंप्यूटर में जो होता है my computer होता है, my computer पे यदि आप क्लिक नहीं करना चाहते हैं तो shortcut key होता है window E. Window E press करते ही my computer आपका ओपन हो जाता है। नेक्स्ट आपको मिलता है विंडो डी, यानी कि मिनिमाइज, यानी कि जो भी एप्लीकेशन आपका ओपन है उसे मिनिमाइज करने का जो shortcut key है वो है विंडो डी।
हम आपको आगे और भी सभी एप्लीकेशनों से संबंधित Shortcut key देते रहेंगे। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इसमें से आप कितना Shortcut key जानते थे और क्या आपको नया मिला है।
ट्रिपल सी से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को पढ़ने और जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।